Hello guys, welcome to KRISHI crochet channel. तो आज मैं आप लोगों को एक thalposh बना के दिखाऊंगी। ये ज़्यादा बड़ा नहीं है, मैं आपको माप करके दिखा देती हूँ कि ये कितना लंबा है, तब आपको समझ में आ जाएगी। देखिए 10 इंच है, ठीक है। फूल बनाया और कैसे बनाया मैं स्टेप बाय स्टेप मैंने दिखाया, वीडियो को स्किप नहीं किया, ठीक है। और ये बनाने में बहुत आसान है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। और मेरा चैनल में और भी बहुत सारा thalposh है, आप चैनल में जाएंगे तो मिल जाएगी, आई बटन डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक मिल जाएगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। crochet हुक ले लिया थ्री एम एम और यहाँ पे मैं मैजिक रिंग बना लूँगी। मैजिक रिंग के लिए इस मैजिक रिंग के लिए इस तरह से दो उंगलियों से ऐसे रखेंगे, धागा बाहर खींचेंगे और ये वाला जो धागा है इस तरह से यहाँ पे नॉट लगा देंगे। तो तीन चेन बना लिया, लूप लेंगे और यहाँ पे डबल crochet बना लेंगे। तो देखिए तीन की चेन, एक डबल crochet और एक मैंने बना लिया, दो बना लिया। तो टोटल इस मैजिक रिंग के अंदर 16 डबल crochet बना लीजिए। ऑलरेडी तीन बन चुकी है, बाकी सब बना लीजिए। तो देखिए मैजिक रिंग के अंदर 16 डबल crochet मैंने बना लिया। इसके बाद क्या करेंगे, ये जो छो-, छोटा सा ऊल है ऐसे खींचेंगे। तो देखिए ऐसे खींचेंगे तो ये एक साथ हो जाएगा। अब थर्ड लूप में स्लिप स्टिच बनाएंगे। इसके बाद तीन चेन लूप लेंगे, तीन चेन नहीं चार चेन लेंगे और लूप लेंगे। नेक्स्ट जो डबल crochet का लूप है उठाएंगे, यहाँ पे डबल crochet, फिर एक चेन, नेक्स्ट डबल crochet को उठाएंगे, फिर एक चेन, यानी कि यहाँ पे 16 डबल crochet के ऊपर 16 बारी बनेगा, लेकिन बीच में एक एक चेन हम स्किप नहीं करेंगे, हर लूप के ऊपर एक एक बार डबल crochet बनाते जाएंगे। तो इस तरह से एक छोटा छोटा होल बन के आ जाएगी। तो पूरा राउंड आप कंप्लीट कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पे 16 डबल crochet ही है, तो यहाँ पे एक दो तीन थर्ड लूप में स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे, क्योंकि यहाँ पे चार चेन लिया था। इसके बाद एक दो तीन, तीन चेन लिया। तीन चेन लेने के बाद देखिए ये तीन की चेन के ऊपर एक बन गया। अब होल में बनाएंगे दो डबल crochet, एक और दो। देखिए टोटल तीन डबल crochet हो गई। अब बनाएंगे ये जो डबल crochet के ऊपर लूप है, चेन दिख रहा है, इसमें बनाएंगे एक बार, फिर होल में बनाएंगे दो बार, एक और दो। फिर ये डबल crochet के ऊपर जो चेन दिख रहा है इसके ऊपर एक बार। तो देखिए तीन की चेन के ऊपर डबल crochet, होल में दो बार, डबल crochet के ऊपर डबल crochet, होल में दो बार, डबल crochet के ऊपर डबल crochet. इस तरह से आप राउंड कंप्लीट कर लीजिए। तो देखिए लास्ट में होल में मैंने दो बार बना लिया और थर्ड लूप में स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे। और ये जो तरीका है राउंड ख़त्म होने के बाद यही आपको करना है। इसके बाद पाँच चेन, दो, दो, तीन, चार और पाँच, पाँच चेन लेंगे, लूप लेंगे और नेक्स्ट ये देखिए तीन की चेन के ऊपर तो चेन बन गया, ये कवर हो गई। नेक्स्ट जो डबल crochet के ऊपर लूप है इसको स्किप कर देंगे, छोड़ देंगे और नेक्स्ट लूप के ऊपर यानी चेन के ऊपर डबल crochet बनाएंगे। फिर दो चेन लूप लेंगे, एक चेन छोड़ देंगे, दूसरा चेन में डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर दो चेन, एक चेन छोड़ देंगे, दूसरा चेन के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसलिए मैंने स्टार्ट में देखिए पांच चेन मैंने लिया था। हमेशा तीन की चेन एक डबल क्रोशिया बनता है और बीच में दो चेन, तो एक एक लूप आपको स्किप करना है। तो इसी तरह से राउंड कंप्लीट कर लीजिए। तो देखिए लास्ट तक पहुंच गई हूँ, दो चेन बना लिया और ऊपर से दो चेन छोड़ेंगे, नीचे से एक दो तीन, एक दो तीन, थर्ड लूप में स्लिप स्टिच बना देंगे, बना के जोड़ देंगे। इसके बाद एक दो तीन, तीन चेन लेंगे, लूप लेंगे और होल में बनाएंगे दो डबल क्रोशिया, एक दो, फिर डबल क्रोशिया के ऊपर, फिर होल में दो बार, एक और दो। जैसे कि ये वाला राउंड आपने बनाया, सेम यही पे ये वाला राउंड यहाँ पे रिपीट करना है। डबल crochet के ऊपर डबल क्रोशिया, होल में दो बार डबल crochet के ऊपर डबल crochet, होल में दो बार, इस तरह से राउंड आप कंप्लीट कर लीजिए। तो देखिए राउंड कंप्लीट हो गई और थर्ड चेन में मैंने स्लिप स्टिच बना के जोड़ दिया। ये कुछ दिखाने का चीज़ नहीं था इसलिए मैंने पहले से ही जोड़ दिया। इसके बाद तीन चेन, तीन चेन लूप लेंगे और नेक्स्ट जो डबल क्रोशिया है लूप के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर नेक्स्ट के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे, यानी तीन डबल क्रोशिया बनेगी और दो चेन, एक चेन छोड़ देंगे, नेक्स्ट चेन में डबल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट चेन में डबल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट चेन में डबल क्रोशिया, तीन डबल क्रोशिया अलग अलग चेन में और बीच में दो चेन बनाना है। तीन डबल क्रोशिया जैसे ही बन जाएगी दो चेन बना लेना है और नीचे से एक चेन छोड़ देना है, दो चेन, फिर नीचे से एक छोड़ देंगे और फिर दूसरा चेन में डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह से आप पूरा राउंड कंप्लीट कर लीजिए। तो देखिए दो चेन मैंने बना लिया, यहाँ पे एक दो तीन, हर राउंड ख़त्म होने के बाद थर्ड लूप में ही ऐसे स्लिप स्टिच बनाएंगे। तो देखिए बना लिया स्लिप स्टिच। अब देखिए नेक्स्ट डबल crochet के ऊपर इस तरह से स्लिप स्टिच बनाएंगे, नेक्स्ट डबल crochet के ऊपर स्लिप स्टिच बनाएंगे। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे स्लिप स्टिच यहाँ पे किया, फिर नेक्स्ट डबल crochet के ऊपर स्लिप स्टिच किया, इसके ऊपर भी स्लिप स्टिच किया। स्लिप स्टिच करते करते ये थर्ड वाला डबल crochet के ऊपर आ गई हूँ। एक दो तीन, अब तीन चेन लेंगे, लूप लेंगे और ये जो होल है होल में बनाएंगे तीन बार, एक दो और तीन। देखिए तीन डबल क्रोशिया बना लिया। इसके बाद दो चेन, दो चेन लेने के बाद लूप लेंगे, लूप लेने के बाद एक दो स्किप करेंगे और ये जो थर्ड वाला डबल crochet के ऊपर यहाँ पे डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो देखिए दो छोड़ दिया और थर्ड वाला डबल crochet के ऊपर डबल क्रोशिया बना लिया। फिर लूप लेंगे और होल में तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो और तीन।
तीन बार डबल क्रोशिया बना लिया। अब बनाएंगे दो चेन। दो चेन लेने के बाद देखिए दो छोड़ देंगे और थर्ड डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बना लेंगे और बीच में आपको दो चेन लेना है, ठीक है। तो इस तरह से आप राउंड को कंप्लीट कर लीजिए। तो देखिए होल में तीन बार बनाने के बाद और ये जो डबल क्रोशिया है साथ में गिनेंगे तो टोटल एक दो तीन चार, चार डबल क्रोशिया बन गई। तो बीच में दो चेन। इस तरह से आप राउंड कंप्लीट कर लीजिए। और हो सकता है बैकग्राउंड से थोड़ा सा आवाज़ आ रही है क्योंकि किचन में काम चल रही है बहुत दिन से, ठीक है। तो देखिए राउंड कंप्लीट हो गई। अब थर्ड चेन में स्लिप स्टिच करके यहाँ पे लॉक कर दिया। इसके बाद देखिए नेक्स्ट जो डबल क्रोशिया लूप उठाएंगे, हमेशा राउंड ख़त्म होने के बाद ही यहाँ पे स्लिप स्टिच से ही जोड़ देंगे। तो देखिए एक हो गया, ये जो नेक्स्ट डबल क्रोशिया है इसके ऊपर स्लिप स्टिच करके आ जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार, ये दो यहाँ स्लिप स्टिच किया, नेक्स्ट डबल क्रोशिया के ऊपर स्लिप स्टिच किया, फिर नेक्स्ट डबल क्रोशिया के ऊपर स्लिप स्टिच किया। यहाँ पे एक दो तीन, तीन चेन लेंगे। देखिए नेक्स्ट जो डबल क्रोशिया है इसके ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे तो दो हो गया और इस साइड दो मैंने छोड़ दिया। फिर ये जो होल है होल में बनाएंगे तीन बार, एक दो और ये हो गई तीन। तो देखिए टोटल कितना हो गया डबल क्रोशिया, एक दो तीन चार पाँच। इसलिए मैंने स्लिप स्टिच बनाते हुए यहाँ तक आ गई थी। तो इसके बाद दो चेन लूप लेंगे, एक दो लूप छोड़ देंगे, थर्ड लूप के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर नेक्स्ट डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए तब आपको समझ में आ जाएगी। मैंने दो छोड़ दिया डबल क्रोशिया। इसके बाद होल में बनाएंगे तीन बार, एक दो और ये तीन, तो टोटल पाँच हो गई। फिर दो चेन, दो चेन लेने के बाद दो छोड़ देंगे और तीसरी में से बनाना स्टार्ट करेंगे, फिर होल में तीन बनाएंगे इस तरह से। तो पूरा राउंड कंप्लीट कर लीजिए। तो देखिए राउंड कंप्लीट हो गई। यहाँ पे दो चेन चेन बना लिया, एक दो तीन, थर्ड लूप में स्लिप स्टिच बना देंगे। तो बना दिया स्लिप स्टिच। अब नेक्स्ट डबल क्रोशिया के ऊपर स्लिप स्टिच बनाते हुए आ जाएंगे, फिर नेक्स्ट डबल क्रोशिया के ऊपर स्लिप स्टिच बनाते हुए आ जाएंगे। इसके बाद तीन चेन, तीन चेन लेने के बाद लूप लेंगे। ये जो तीसरा डबल क्रोशिया के ऊपर तीन की चेन बनाई, एक डबल क्रोशिया हो गई। नेक्स्ट डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे तो दो हो गई, फिर नेक्स्ट डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया हो गई। तो यहाँ पे देखिए टोटल तीन डबल क्रोशिया और यहाँ पे दो डबल क्रोशिया मैंने छोड़ दिया। इसका एक दो तीन चार पाँच, पाँच डबल क्रोशिया से तीन में से तीन बनाया और दो छोड़ दिया। इसके बाद होल में बनाएंगे तीन बार, एक दो और तीन। तो टोटल कितना हुआ, एक दो तीन चार पाँच छः, छः हो गया डबल क्रोशिया। दो चेन लूप लेंगे, एक दो डबल क्रोशिया छोड़ देंगे, थर्ड डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे, हो गई तीन। फिर होल में बनाएंगे तीन, एक दो और तीन। टोटल छः डबल क्रोशिया बनाना है और बीच में दो चेन लेना है, ठीक है। और इधर से दो डबल क्रोशिया आपको छोड़ देना है। तो इसी तरह से आप राउंड कंप्लीट कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पे स्लिप स्टिच से मैंने जोड़ दिया और एक चेन लेके धागा को काट देंगे। तो देखिए मैंने दूसरा कलर का वूल ले लिया और यहाँ पे देखिए नॉट लगा लिया, ऐसे क्रोशिया में डालेंगे और जहाँ पे मैंने स्लिप स्टिच किया ये जो तीन की चेन है इसी होल में ऐसे crochet डालेंगे और यहाँ पे सिंगल crochet बनाएंगे। और ये जो धागा है साथ में ले लेंगे दोनों धागा, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, छः बार और ये होल में बनाएंगे एक बार, तो टोटल सात बार हो गया। तो देखिए यहाँ से गिनेंगे एक दो तीन चार पाँच छः, छः डबल डबल crochet के ऊपर छः बार सिंगल crochet और होल में मैंने बनाया एक बार, तो टोटल सात बार हो गई। इसके बाद बारह चेन बना लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह, टोटल बारह चेन बना लेंगे। तो इसके बाद देखिए थोड़ा सा पतला crochet ले लेंगे, नहीं तो आपके पास होगा तो टू एम एम वो भी ले सकते हैं, ये एटी फाइव एम एम है। इसके बाद क्या करेंगे, देखिए एक और दो, दो चेन छोड़ेंगे, एक दो और लूप लेंगे और थर्ड चेन के ऊपर मतलब तीसरी तीसरी चेन के ऊपर इस तरह से देखिए तीन लूप है, तीनों को एक साथ निकाल दिया, तो ये हो गया हाफ डबल क्रोशिया। फिर लेंगे, फिर इसी होल में ही एक बार और हाफ डबल क्रोशिया, यानी कि एक ही लूप में दो हाफ डबल क्रोशिया, क्योंकि पतला क्रोशिया अगर लेंगे ना तो ये जो लूप है ना चेन का तो आसानी से आ जाता है क्रोशिया में। फिर लूप लेंगे और नेक्स्ट चेन में हाफ डबल क्रोशिया दो बार, एक ही चेन में दो बार हाफ डबल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट लूप में हाफ डबल क्रोशिया दो बार एक ही लूप में, ठीक है। तो इस तरह से जितना सारे यहाँ पे चेन है सब लूप के ऊपर दो दो बार हाफ डबल crochet बनाते हुए लास्ट चेन तक आ जाइए। तो देखिए मैंने पूरा चेन में दो दो बार करके हाफ डबल क्रोशिया दो दो बार बना लिया। आप जैसे जैसे बनाते जाएंगे ये ऐसे गोल होके एक फ्लावर बन जाएगी, देखिए इस तरह से। इसके बाद क्या करेंगे, क्रोशिया चेंज कर लेंगे, अगर नहीं तो इसी में भी हम बना लेंगे तो अभी चलेगा। तो थोड़ा सा पतली क्रोशिया होगा तो और अच्छा है। तो इसके बाद क्या करेंगे, इसी होल में एक बार सिंगल क्रोशिया।
इसके बाद देखिए नेक्स्ट जो डबल क्रोशिया दिख रहा है इसमें सिंगल क्रोशिया बनाया तो टोटल यहाँ पे दो हो गई, तीन चार पाँच छः सात। देखिए ये जो बीच में मैंने बनाया दो डबल क्रोशिया, तो इसे साथ में गिनेंगे तो ये सात हो जाएगी। अगर इसे छोड़ देंगे तो छः डबल क्रोशिया के ऊपर छः बार, होल में एक बार, इसके बाद बारह चेन बना लेंगे। तो देखिए बारह चेन बना लिया। इसके बाद क्या करेंगे, एक दो तीन लूप लेंगे, थर्ड चेन के ऊपर हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे दो बार, एक बार बना लिया, लूप लिया, सेम इसी होल में दो बार बना दिया, फिर लूप लिया और नेक्स्ट जो ये जो लूप है चेन का लूप उठाएंगे और यहाँ पे एक ही लूप में दो बार डबल क्रोशिया बना देंगे। ज़्यादा बड़ा नहीं बनाएंगे, थोड़ा सा छोटा छोटा बनाएंगे हाफ डबल क्रोशिया, और ज़्यादा खुला हाथ से नहीं बनाएंगे, थोड़ा टाइट करके। तो देखिए दो बार हो गई, फिर नेक्स्ट दो हाफ डबल क्रोशिया। तो इस तरह से पूरा चेन में आप लास्ट यहाँ तक बना लीजिए हाफ डबल क्रोशिया। तो देखिए फूल बनाते जाएंगे और इस तरह से सेट करते जाएंगे, फिर इसी होल में ही सिंगल क्रोशिया से जोड़ देंगे। तो लॉक कर दिया। नेक्स्ट डबल क्रोशिया के ऊपर डबल सॉरी सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, डबल क्रोशिया के ऊपर छः के ऊपर छः बार बना लेंगे, होल पे एक बार बनाएंगे, उसके बाद बारह चेन बनाएंगे, उसके बाद हाफ डबल क्रोशिया हर चेन में बना लेंगे। तो इस तरह से छोटा छोटा फूल बन के आप बनाते जाइए और इस तरह से सेट करते जाइए। तो पूरा बना लीजिए यहाँ तक। तो देखिए राउंड कंप्लीट हो गई और यहाँ पे सिंगल क्रोशिया से मैंने जोड़ दिया। इसके बाद क्या करेंगे, यह जो स्टार्ट में मैंने सिंगल क्रोशिया बनाया था, दो लूप उठाएंगे और यहाँ पे स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे और एक चेन लेके धागा को काट देंगे। इस तरह से सुई लेंगे, सुई लेने के बाद फिर इस तरह से यहाँ पे सील देंगे। इसे क्या होता है कि फिनिशिंग अच्छी आती है। तो इसे बाद में सेट कर दीजिए। इसके बाद देखिए मैंने दूसरा कलर ले लिया और क्रोशिया में डाल लेंगे। डालने के बाद देखिए यहाँ पे देखिए छः डबल क्रोशिया है, छः डबल क्रोशिया के ऊपर छः सिंगल क्रोशिया है और होल में देखिए, होल में लेकिन एक्स्ट्रा दो है। पहले होल में सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद ये लूप बनाया, बनाने के बाद यहाँ पे सिंगल क्रोशिया से जोड़ दिया। तो ये दोनों सिंगल क्रोशिया छोड़ के ये जो पहला डबल क्रोशिया के ऊपर सिंगल क्रोशिया है इसमें क्रोशिया डालेंगे और यहाँ पे बनाएंगे स्लिप स्टिच। तो देखिए पहला डबल क्रोशिया के ऊपर मैंने स्लिप स्टिच बनाया, लेकिन होल वाला सिंगल क्रोशिया में मैंने नहीं बनाया। अब तीन चेन लेंगे, तीन चेन लेने के बाद देखिए एक डबल क्रोशिया बन गई। नेक्स्ट डबल क्रोशिया के ऊपर जो नेक्स्ट चेन है उसके ऊपर डबल क्रोशिया दो बार, तीन बार।
चार बार, पाँच बार और ये हो गया छः बार, ठीक है। और होल में जो मैंने दो सिंगल क्रोशिया बनाया ये दोनों को हम छोड़ देंगे। बस आपको डबल क्रोशिया बनाना है। छः के ऊपर जो सिंगल क्रोशिया छः है इसी के ऊपर एक दो तीन चार पाँच छः, छः हो गई। होने के बाद इसी होल में और एक बार बना देंगे। तो देखिए सात मैंने बना दिया। इसके बाद लूप लेंगे और इस तरह से देखिए ये जो जहाँ पे पहला डबल क्रोशिया स्टार्ट हो रहा है उसके ऊपर जस्ट ऊपर जो सिंगल क्रोशिया है उसी लूप में मैं बनाऊंगी डबल क्रोशिया। नेक्स्ट लूप में टोटल छः बार बनाना है, छः के ऊपर छः बार ही बनाना है। तो देखिए छः बार हो गया डबल क्रोशिया, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। ये होल वाला मैंने सिंगल क्रोशिया से नहीं बनाया, मैं डबल क्रोशिया के ऊपर जो सिंगल क्रोशिया है उसी के ऊपर बना। एक दो तीन चार पाँच छः। अब बनाएंगे और एक बार सात बना देंगे। तो देखिए लास्ट में आने के बाद मैंने दो डबल क्रोशिया एक ही लूप में मैंने बना दिया, ठीक है। फिर से लूप लेंगे और यहाँ से स्टार्ट करेंगे। फिर से लास्ट में जब आए आएंगे छः कंप्लीट हो जाएगा, वहीं पे छः डबल क्रोशिया जहाँ पे आपका हो रहा है वही लूप में फिर से दो बार बना दीजिए इस तरह से। तो इसी तरह से आप राउंड पूरा कंप्लीट कर लीजिए। तो देखिए राउंड कंप्लीट हो गई और लास्ट में मैंने दो बना लिया। इसके बाद ऐसे एक दो तीन थर्ड लूप में स्लिप स्टिच बना देंगे और एक चेन लेके धागा को काट देंगे। तो देखिए बना लिया और मैं ये सबसे मोती लगा लिया। कैसे मैंने मोती लगाया वो मैं आपको दिखा देती हूँ अभी। तो देखिए सबसे पहले तो इसी कलर का आप धागा लीजिए या वूल को धागा बना लीजिए। इसके बाद क्या करेंगे, मैंने ये सब कैसे किया देख लीजिए। सबसे पहले ऐसे फ्लावर को ऐसे रखेंगे और धीरे से ऐसे पीछे की तरफ जाएंगे और यहाँ से एक साथ और एक साथ इस तरह से नॉट लगाएंगे और ये जो वूल धागा है यहाँ पे नॉट लगा लेंगे। नॉट लगाने के बाद ऐसे रखेंगे और एक मोती लेंगे और इस तरह से इस तरह से नॉट लगाते जाएंगे यहाँ पे, तब यहाँ पे ये हिलेगा नहीं। इसके बाद पीछे जाएंगे और पीछे से इस तरह से यहाँ पे नॉट लगा लेंगे। ज़्यादा टाइट नहीं करेंगे, बस थोड़ा सा टाइट करेंगे और नॉट लगा देंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने सब फूल को इस तरह से कर लिया। तो ये देखिए ना, और उठेगा नहीं यहाँ से, यहाँ से कैसे भी कुछ करेंगे और ये उठेगा नहीं। जब वो गंदा हो जाएगा धोएंगे तब ये कुछ नहीं होगा। तो देखिए ऊल ले लिया और यहाँ पे नॉट लगा लिया। और ये देखिए यहाँ पे मैं स्टार्ट कर रही हूँ। पहला जो डबल क्रोशिया है।
एक, दो, तीन, चार और पाँच, पाँच चेन बना लिया। इसके बाद एक, दो, तीन, तीन स्किप करेंगे, फोर्थ लूप में सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। फिर एक, दो, तीन और चार। देखिए स्टार्ट में मैंने पाँच लिया, अब मैं चार ले, चार बनाया ये चेन। एक, दो, तीन स्किप करेंगे, फोर्थ चेन में सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार और पाँच, पाँच चेन बनाया। एक, दो, तीन स्किप करेंगे, फोर्थ लूप में सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो देखिए एक बार पांच बार बनेगा, पांच चेन बनेगा, उसके बाद चार चेन, उसके बाद पांच चेन, उसके बाद चार चेन, ठीक है। यानी कि four five four five four, इसी तरह से आप चेन बना के सिंगल क्रोशिया बनाते जाइए लास्ट तक। राउंड की एंड में पहुंच गई हूँ जहाँ पे मैंने सिंगल क्रोशिया किया था। इसे मैं स्लिप स्टिच बनाएंगे और ये चेन की होल में सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। एक और दो, दो चेन लूप लेंगे, डबल क्रोशिया बनाएंगे सात बार। तीन हो गई, यहाँ पे देखिए तीन चेन तो एक डबल क्रोशिया हो गई, टोटल तीन, चार, पाँच, छः, ये हो गई सात, तो टोटल सात हो गई। एक, दो, तीन, चार, चेन वन, नेक्स्ट लूप में सिंगल क्रोशिया, फिर चेन वन लूप लेंगे, यहाँ पे सात डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर चेन वन करेंगे सिंगल क्रोशिया, फिर चेन वन, नेक्स्ट लूप में डबल क्रोशिया। यहाँ पे सात बार डबल क्रोशिया बना लीजिए। देखिए सात डबल क्रोशिया बना लिया, चेन वन, नेक्स्ट होल में सिंगल क्रोशिया, चेन वन, इसके बाद फिर से यहाँ पे सात डबल क्रोशिया। तो इसी तरह से आप राउंड कंप्लीट कर लीजिए। तो देखिए राउंड कंप्लीट हो गई और यहाँ पे एक होल मेरा ज़्यादा हो गया। तो क्या करेंगे, देखिए अगर आपको ज़्यादा खींचा खींचा सा लग रहा है तो आप एक काम कीजिए, यहाँ पे दो चेन लीजिए, ठीक है। तो मैंने दो ही चेन लिया लिया क्योंकि एक चेन में खींचा खींचा सा लग रहा था तो इसलिए मैंने दो चेन ले लिया। तो देखिए दो चेन लिया, इसके बाद ये एक्स्ट्रा लूप है ऐसे लेंगे और ये वाला लूप को इस तरह से उठाएंगे और यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। एक चेन लेंगे और ये जो तीन की चेन है थर्ड चेन में स्लिप स्टिच बना देंगे। तो देखिए यहाँ पे कुछ पता नहीं चल रहा है, ठीक है। Chain one, next double crochet की लूप में सिंगल क्रोशिया, एक, दो और तीन, ठीक है। तीन चेन लिया और देखिए चेन के नीचे जो दो लूप है, दो लूप उठाएंगे और यहाँ पे पीको बना देंगे। फिर नेक्स्ट चेन में, नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट लूप में सिंगल क्रोशिया, उसके बाद तीन चेन, यही दो लूप उठाएंगे और यहाँ पे पीको बनाएंगे। फिर नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया, नेक्स्ट में सिंगल क्रोशिया बना के फिर तीन चेन, और इसी दो लूप उठाएंगे और यहाँ पे सिंगल क्रोशिया से पिको बना देंगे। फिर नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया, फिर होल में बनाएंगे सिंगल क्रोशिया, फिर इस साइड होल में बनाएंगे सिंगल क्रोशिया, दो बार सिंगल क्रोशिया, पहला डबल क्रोशिया के ऊपर सिंगल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट डबल क्रोशिया के ऊपर सिंगल क्रोशिया, उसके बाद तीन चेन और फिर सिंगल क्रोशिया से पीको कर दिया। फिर नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर पीको करेंगे, फिर सिंगल क्रोशिया, फिर पीको, फिर सिंगल क्रोशिया, फिर होल में सिंगल क्रोशिया, इस साइड भी होल में सिंगल क्रोशिया। तो देखिए टोटल तीन ही पीको बनी, एक दो तीन। और यहाँ पे सिंगल क्रोशिया किया, सिंगल क्रोशिया किया, फर्स्ट डबल क्रोशिया के ऊपर सिंगल क्रोशिया किया, नेक्स्ट डबल क्रोशिया के ऊपर सिंगल क्रोशिया करने के बाद ही मैंने पीको बनाया, यानी कि एक में सिंगल क्रोशिया होगा, एक में पीको होगा, ठीक है। तो इस तरह से आप राउंड कंप्लीट कर लीजिए। तो देखिए राउंड कंप्लीट हो गई। अब होल में बनाएंगे, देखिए इस होल में बनाएंगे सिंगल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट होल में बनाएंगे सिंगल क्रोशिया, ठीक है। बना लिया सिंगल क्रोशिया। ये जो तीन की चेन है इसमें हम स्लिप स्टिच से जॉइन कर देंगे और एक चेन लेके धागा को काट। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा खींचा खींचा सा लग रहा है, तो इस होल में हम तीन बार सिंगल क्रोशिया बना देंगे, एक दो तीन। फिर इस साइड में भी होल में बना देंगे तीन बार, ये हो गई तीन, ठीक है। तो आपको ज़्यादा खींचा सा लग रहा है तो चार भी बना दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और धागा को काट देंगे, सॉरी यहाँ पे स्लिप स्टिच बनाएंगे और धागा को काटेंगे। तो देखिए अब समझ में नहीं आएगा कि यहाँ पे तीन बार डबल क्रोशिया, ये सॉरी तीन बार सिंगल क्रोशिया बना है, आप समझ में नहीं आएगा। पीछे से लेके आएंगे ये और ये धागा को, एक्स्ट्रा धागा को हम काट देंगे। तो देखिए thalposh रेडी है। I hope मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी। अच्छी लगी तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade.